तो यह आपको हम सीधी तस्वीरे दिखा रहे हैं अपने भाई से मुलाकात कर प्रधान मंतुरी नरींद्र मोधी उनके घर से निकल चुके हैं अब से कुछ दिर पहले की भी आपको तस्वीरे हमने दिखाएं पिये मोधी का काफिला बढ़ता हुआ जब वोट करने के लिए पहुँचे किस तरह से वहाँ पर लोगों का हुजूम उमर पड़ा पिये मोधी की एक जलक पाने के लिए और कुछ इसी तरह की तस्वीरे यहां से भी आपको नजर आ रही हैं जब अपने भाई से मुलाकात कर वे वहां से निकले तो लोग अपने घरों से बाहर आ गए प अपने भाई से मुलाकात कर पिये मोधी उनके घर से निकल चले हैं अपने भाई सोमा मोधी के घर से पिये मोधी निकले हैं और यह आपको हम सीधी तस्वीरे दिखा रहे हैं हिमान्शु मिश्रा मेरे सयोगी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं हिमान्शु अपने भाई से प्रधान मंत्री नरेंद मोदी अपने भाई के घर से मुलाकात करके निकल चुके हैं, लेकिन ये कहा जा रहा है कि आज वो मीडिया को से बात कर सकते हैं, और इसलिए एक विशेश स्थान जो है वो बनाया गया है और अब प्रधान मंत्री नरेंद मोदी का काफिला जो है वो आगया आते हुए और खुद प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जो है वो आप देखेंगे कि कैदल आते हुए कार माफ कीजेगा अब उनका काफिला आगया आ रहा है और हो सकता है प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जो भारते जिन्ता पार्टी का कारिक्रम है राष्टे पदादिकारियों की बैठक है उसको प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को संबोधित भी करना है और अब आप देखिए कि उनका काफिला जो है वो आगे बढ़ते हुए और हो सकता है जैसा कि हमको बताया गया है कि प्रधान मंत्री शायद आज मीडिया से बात करें हर चुनाओं में इसी तरीके से बद्दान करने के बाद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जो है वो मीडिया के साथिप भी होते हैं यहां पर और इसी लिए आज भी मीडिया के लिए एक special स्टेट नाये गया है SPG के दोरा जहां पर और देखिए आप प्रधान मंत्री नरेंद्र बोदी जब पाने वाले हैं तो लोग यहां बोदी बोदी के नाद पर आ रहे हैं और लोग एक जलक एक बार फिर से प्रधान मंत्री नरेंद्र बोदी की पाना चाहते हैं जिस त कि लोग किस तरीके से उनका नाम के नारे लगा रहे हैं संजीव आप पुरा दिखाईए किस तरीके से लोग जो है जान मंत्री नरेंद्र बोदी की जलक पाना चाहते है और देखिए पैदल चाहिए और मीडिया स्टैंड की तरफ परें तो मतलब है कि वो मीडिया से मुकत आव से जाम से शब है और मंतली रफगी अधरायास की तरीके सास तरीके सासी तरीक Gutipers लोग जोग.